कि दोस्तों नमस्कार मौपेन यादम दोस्तों रीड सिक्सेक पड़ती दोजार अठारा के पूर्स उची को लेकर दोस्तों मैं सोसल मीडिया पे कहीं दिनों से देख रहा हूं भूत कमेंट कर रहे हैं कि तीन गुना चार गुना दो गुना इत्ते दिन से कुछ हो रहे थे मैं लगाता चार दिन से भाग रहा हूं आज भी अब जस्त निकल के हूं मैंने प्रियास किया था आप लोगों के लिए और जब मैं में से मिला था परसो तो मैंने कहा था डेट गुना परिदिनाम निकलेंगे लेकिन फिर कल एक बार मिटिंग हुई और आज मिटिंग गरी खाली है उस पर कर एक और सुचि जारे होगी डेट भुना के नहीं होगी त्यक्रीग नों टीएश्वी फस्त लेवल और सेकड लेवल के आ रिया और जो विसेश सिख्षक जिनकी एक भी वेटिंग सुचि जारी नहीं हुए लेकिर उनकी भी सुचि नहीं आरी क्यों नहीं नहीं दिया है तो उनकी सूची को भी रोक दिया हैं जो लोग आ सकती थी दो गुना सकती एक बिट गुना सकती क्यों नहीं कर रहे हैं वो इसलिए दिक नहीं विदिक राय लिए उस कौछ भुस्स ये कहा है तो उनकी । फॉची अईice नहीं जारी होगी में ने से निकाला निकाल सैमत थी रहा हुँ मेडम से पूछ लेना क्यों मिलके गया था आपने क्या कहा था लेकिन उस समय मेडम खुद भी चाहती थी ज्याद ज्यादा लोगों फाइदा हो लेकिन जो विदिक राइड जो उनके जेलर साब थे जो इनके विदी प्रकोष्ट के वह भी थे और विकानेर से भी निदेशक म हो देते और देश तेस्ट तमाम अधिकारियों की मिटिंग हुई तो उसमें यहीं निकला कि हाइकूट की जो निन्ने है उसके आधिस की पांड़ा की जाएगे निन्ने क्या है मालीजी सो सीट है पहले असी बर चुकी है बीसीट पर दिया तो असी बर चुकी है तो उन्से निच वालों 20 को लेंगे यानिकि जिसबी कीटिक्री की सीट्येकली है थी वूाप्रेट की जाएगा उनको लिया जाएगा कघे को पूल मिलाकर ता रही सपरां नहीं होगा केवल वेटिंग रही कि ऊपरत नहीं केवलले वैटिंग आएगी कि उन्होंने कहा कि हम लोगी आदेष के वाल नाकर के देड् Lee को नाकर निकालेंगे इन एकी माभरा अटक जाएंगा और भर्ती परिए जो उटक जाएगे तो उन्होंने कोड के आदेष की पामना की हैं अब मैटिंग में फाहिनलजीसै आदेश कल जारी हो परसो जारी और सो मर्गो जारी हो यानि कि शिक्ष्या मंतिर जारी होने मैं कोशिश करूंगा माने मंतिर से बात करेंगे आदेश जारी होने के बाद करीब 20 दिन में आपका परिनाम आएगा तो बीस दिन में 15 से 20 दिन में आपका प्रिणाम आएगा 1520 दिन में क्योंकि मैंने बताया था अलग लग जिससे अलग लग केटेगरी स्पोर्स इसके अनुशार परिणाम पचास से ज्यादा तरीके से परिणाम तयार होगा तो उसमें 15 से 20 दिन लगेंगे और उसके बाद कर शाद दिन में आपके जिलावंटन का कारी होगा हो उससाद दिन के अंदर आपकी काउंस्लिंग किन निदिश जार हो जाएगे यह आपकी जो लोग पूछ रहे था न कि हमारी जोइनिंग कब तक हो जाएगे 20 और 10 तीज और 7-36 दिन यानिकि शेतीं से 40 दिन में आपकी जो जो जाएगी जो सुची जारे पाद मातस्व मैने परक्रिया जोई तक के लिए और मंत्री जी के पास पाएगे अनमोदन होना है और फिर उसके पाद आधेस जादी जाएंगे सारी complete परक्रिया हो चुकी है जो कल मामला अच्छानक रुका था कैसे क्या किया जाए एक बार उन्होंने विदिग्राई ली विदिग्राई में जब उन्होंने बताई विदिग्राई जो उनके जेलार होते हैं जो कानून विश्य सब्सक्राइब कहा कि हम लोग हा बदों की सूची आएगी इसके अलावा रिशपर नहीं होगा वेटिंग होगा अब कई लोग कुछ भी कहें दोस्तों में तो जी जान लगाकर माने नुख्यमंत्री का अस्वासी मेरी जित से मेरी मैनत से यह सूची आ रही है मुझे पता है जिसका नंबर नहीं आएगा उ काम किया है मुझे पता है इसमें मेरी यल्टी नहीं है रहा हूँ जो विशेश सिक्षक है उनकी एक भी सूची नहीं उसकती थी लेकर यह कहते हुए कि उनका रही का अधिस नहीं है इसलिए उनकी सुची जाएं नहीं हो तो आपकी दोगोना तीन पुना केशें यह विधिक राई में उनने लिए थोड़ा समय लेगे लेकिन आपकी सुची जारी हो जाएगी इसलिए जो कुर्स सुची का इंतिजार कर रहे थे मुझसे जितनी मैंनत भी मैंने की हैं कई वीडियो देखने के बाद बहुत कुछ बोलेगे लेकिन मैंने जो वादा किया चाहिए लटाना पड़ा चाहिए जेल जाना पड़ा चाहिए अंसन करना पड़ा चाहिए शिक्षा मंत्र जी के सामने हाल जोड़ना पड़ा कैसे जैसे करके और आपकी सुची आपके सामने मैं लेकिया हूँ जो आपसे वादा किया था कि जान तो घर बैठे आप देख रहे हैं कोई कर बैठा है कोफी पेश्ट करने काम करेंगे बहुत कोफी पेश्ट करेंगे और वो भी इस मामले में बोलेंगे जो लोग अपनी बढ़ती की जो 16 वे 17 अपनी बढ़ती की सुची निकला पाएं उनके मामले में सरकार ने चैलेंज कर द दाप आपको भर्मित करने का काम कर ने तो ऐसे लोग उसे आप बच कर रहे हैं इसलिए यह वीडियो एक कोष सुची की करने के वालों के लिए है हाला कि कुछ लोग कहेंगे कोट में जाएंगे कि कोट का आदैसी है उसका आदैस की पांदना और यह तो ऐसे में आप यह लोग कहेंगे कि हमारे तुम पॉट जाएंगे इसको रोग देंगे नहीं रुकेगी जो विभाग पालना कोट के आदेश की कर रहा है और कोट के आदेश के अनुसारी सुचिया दिया तो मैं इस परस्ट बता दिया कब तक आपकी जोइनिंग यह भी बता दिया अब मानि हो जाएंगे उस समय निगेर आपात्र हो ग़ी हो और अच्छी बात तो उसको फायदा देश की वे फार् przyszek wanna यह नुक्सान वां लेकिन विदिक जिन्त करके आपके आदेस हो जाएंगे जय हैं जय भरत